नमस्कार फ्रेंड, और Study corner में आपका फिर से स्वागत है। और इस बार विभिन्न Railway zone जो कि सत्रह जोन होते हैं, एक एक करके मैं इस दिशा निर्देशक जो कि ईस्ट वेस्ट साउथ और नॉर्थ वाले लिखे गए हैं, इसमें मैं बताऊंगा एक एक करके। और सभी जो भी Railway zone जिस दिशा में होंगे मैं उधर लिखते जाऊंगा। जैसे पूरब है, पश्चिम है, ये दक्षिण और ये उत्तर है, और इसको मध्य लेके चलेंगे, ठीक है। शुरुआत शुरुआत हम मध्य से ही शुरू करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मध्य मध्य जो है वो मुंबई, और जो पश्चिम है वो भी मुंबई। अंतर क्या है कि मुंबई जो है सेंट्रल कहा जाता है क्योंकि सेंटर में है, सेंट्रल है, और मुंबई जो ये चर्च गेट है। दो आपको ध्यान रखना है कि मध्य और जो वेस्ट है, मध्य और यानी पश्चिम, दोनों को दोनों मुंबई है। सबसे पहले आपको फिगर माइंड में आपको खुद से बनाने भी हैं, इसलिए ध्यान से देखेंगे आप। और एक एक करके आप देख रहे हैं यहाँ पे कि मध्य सेंट्रल रेलवे, मध्य रेलवे कहा जाएगा तो मुंबई सेंट्रल हो जाएगा, सेंट्रल यानी मध्य होता ही है। और आपका जो वेस्ट है यानी पश्चिम, पश्चिम भी आपको मुंबई है, लेकिन मुंबई चर्च गेट है, ठीक है। आगे अब देखते हैं, शुरू करेंगे, पश्चिम हो गया। उत्तर में जो होता है वो कोलकाता होता है, उत्तर कोलकाता, उत्तर रेलवे कोलकाता, मध्य रेलवे मुंबई सेंट्रल और पश्चिम रेलवे मुंबई चर्च गेट, ठीक है। अब नॉर्थ, नॉर्थ एन से लिखा हुआ है, नॉर्थ भी एन से होता है और इधर जो आपका जोन पड़ता है वो भी एन से ही होता है। गेस कीजिए जी, न्यू दिल्ली, ये आपका न्यू दिल्ली है, न्यू दिल्ली है। तो ये तो उत्तर वाले बिल्कुल नॉर्थ वाला साइड तो आपको एकदम बिल्कुल याद हो गया होगा, N for north, N for New Delhi, तो ये नॉर्थ हो गया। फिर देखते हैं जो पूर्व में होगा वो कोलकाता होगा, सेंट्रल में जो होगा मुंबई में होगा, और जो पश्चिम होगा मुंबई चर्च गेट के लिए है। अब आपका साउथ देखते हैं, साउथ जो है वो होता है चेन्नई, इसमें कोई याद करने की ज़रूरत नहीं है, चेन्नई साउथ में है ही, आप जानते ही हैं। तो Railway zone में भी साउथ में चेन्नई होता है, ठीक है। तो आपके पास कितने हो गए, पाँच। ईस्ट में यानी पूर्व में कोलकाता, मध्य रेलवे मुंबई, पश्चिम रेलवे मुंबई चर्च गेट, और नॉर्थ रेलवे न्यू दिल्ली, और जो साउथ है वो चेन्नई।
ओके फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे ये कोलकाता और मुंबई यानी कि कोलकाता ईस्ट और मध्य के बीच में, इसको कहता है पूर्व मध्य रेलवे कहा जाता है, क्योंकि पूर्व और मध्य फिर रेलवे यहाँ पे आएगा। ये अगर यहाँ पे लिया जाए तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा उत्तर मध्य रेलवे, उत्तर मध्य रेलवे। ये पश्चिम और मध्य, पश्चिम मध्य रेलवे यहाँ पे आ जाएगा हम कहेंगे। फिर दक्षिण मध्य, दक्षिण मध्य यहाँ पे। तो हम ये चार चीज़ देखेंगे, चार पाँच हमने देख लिया, अब चार में ये देखूंगा। सबसे पहले बता दूं, कोलकाता सॉरी पूर्व और मध्य रेलवे जो है वो आपका हाजीपुर है, हाजीपुर जो कि बिहार में है, ये हाजीपुर में है। कोलकाता और मुंबई यानी कि कोलकाता और मध्य रेलवे जो है हाजीपुर में आता है, सॉरी पूर्व और मध्य रेलवे हाजीपुर, याद रहेगा, पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर। अब चलते हैं मध्य और उत्तर के बीच में, ये आता है आपका इलाहाबाद, ठीक है, उत्तर मध्य रेलवे इलाहाबाद होगा। अब आपका है मध्य यानी पश्चिम मध्य रेलवे, ये आपका जबलपुर है, जबलपुर। और कौन सा रह गया नीचे यहाँ पे, यानी कि दक्षिण मध्य रेलवे, दक्षिण मध्य रेलवे जो होता है वो सिकंदराबाद, दक्षिण मध्य रेलवे सिकंदराबाद। चलिए अभी जो मैंने फिर से लिखा है वो देख लेता हूँ। सबसे पहले मैं बताया कि पूर्व मध्य रेलवे वो क्या होता है, वो हाजीपुर है। पूर्व मध्य रेलवे, पूर्व और मध्य के बीच में जो आता है वो हाजीपुर है, हाजीपुर। फिर है उत्तर मध्य रेलवे, वो आपका इलाहाबाद होगा। उत्तर मध्य रेलवे कौन होगा, इलाहाबाद। फिर है पश्चिम मध्य रेलवे, वो हो जाएगा जबलपुर। पश्चिम मध्य रेलवे कौन सा होगा, जबलपुर। और लास्ट इधर चेन्नई यानी कि दक्षिण मध्य रेलवे, वो हो जाएगा सिकंदराबाद। याद रखने के लिए बताता हूँ, साउथ में तो चेन्नई है ही, और एस फॉर सिकंदराबाद, एस ये याद रखिएगा, इसलिए साउथ मध्य रेलवे जो हो सिकंदराबाद होगा, ठीक है। पश्चिम मध्य रेलवे वो है जबलपुर, पश्चिम मध्य रेलवे जबलपुर। देखिए मुंबई, मुंबई आपके इधर उधर दोनों हैं, इसलिए मुंबई पे बल पड़ रहा है, इसलिए ये याद रखिए पश्चिम मध्य रेलवे जबलपुर, बल पड़ रहा है बल, मुंबई मुंबई इसलिए बलपुर, पश्चिम मध्य रेलवे जबलपुर। इधर आपका क्या है, पूर्व मध्य रेलवे यानी हाजीपुर है, पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर।
और आपका इधर देख ही लिए मैंने, उत्तर मध्य रेलवे इलाहाबाद, उत्तर मध्य रेलवे इलाहाबाद। तो मेरे पास कितने होंगे? कोलकाता, ये तो मैंने पाँच लिखे, अभी चार, नौ हो गए टोटल। अब जो देखेंगे वो कहलाएगा पूर्व उत्तर, पूर्व उत्तर यानी यहाँ पे आएगा पूर्व उत्तर। तो इसको मिला देंगे क्या बनेगा? पूर्वोत्तर रेलवे। तो हम ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ और यहाँ इसके बीच में, इसलिए पूर्व और उत्तर, पूर्वोत्तर रेलवे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे फिर उत्तर और पश्चिम, ठीक है, इसको क्या कर सकते हैं? पश्चिम उत्तर, पश्चिम उत्तर। तो यहाँ पे पश्चिम उत्तर कर सकते हैं, यहाँ पे पश्चिम उत्तर। यहाँ देखिए ये दक्षिण और पश्चिम, दक्षिण और पश्चिम तो क्या हो जाए? दक्षिण पश्चिम रेलवे। अब देखिए ये रहा साउथ और ये ईस्ट, यानी कि दक्षिण और पूरब। ठीक है, दक्षिण और पूर्व, दक्षिण पूर्व, ये आपका क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व रेलवे। तो दक्षिण पूर्व होगा तो दक्षिण पूर्व रेलवे, पूरब उत्तर पूर्व होगा तो पूर्वोत्तर या उत्तर पूर्व, जैसे आपको याद रखना कि उत्तर और पूर्व से मिलकर पूर्वोत्तर बनाया है। पश्चिम उत्तर तो पश्चिम उत्तर यानी पश्चिम उत्तर रेलवे, दक्षिण और पश्चिम हो जाएगा ये दक्षिण पश्चिम रेलवे, और दक्षिण और उत्तर दक्षिण उत्तर, दक्षिण और पूरब रेलवे। ये तो हो गया। चलिए देखा जाए क्या क्या है। देखिए मैंने बताया था हाजीपुर बिहार में है, तो ये जरूर वो नेपाल साइड ही होगा। नेपाल में क्या कहा जाता है सैनिकों को? गोरखा। ये गोरखपुर है, ये याद रखेंगे। हाजीपुर आपका इसी साइड आता है, उत्तर और पूरब के बीच में, तो ये आपको हाजीपुर और ये गोरखपुर याद रखना है। अब ये आते हैं इधर में, ये आपका है उत्तर और पश्चिम, इसका बात करते हैं। याद रखेंगे जबलपुर है, ये भी ज से ही है और पुर से ही है, यानी कि जयपुर है। ये जबलपुर है, ये जयपुर है। जबलपुर जयपुर, बल इसलिए था क्योंकि मुंबई मुंबई दो था, मुंबई मुंबई अगल बगल, इसलिए ये बल पर था जबलपुर। लेकिन ऊपर वाला भी पुर है लेकिन जयपुर है, जिसके पास बल है उसका जयकार होता ही है। ये दोनों एक साथ। नीचे देखते हैं तो आपका जो है पश्चिम और ये दक्षिण, पश्चिम और दक्षिण, ये आता है आपका हुबली, हुबली। और चलिए मैं बता दूं कि ये देखिए बल बलि, ये दिख रहा है आपको, बल पर है, उसके नीचे बलि है, ऊपर ऊपर जयकार है, ये तीनों देख लीजिएगा। ये दक्षिण है और एक पूरब है। ये जैसे कोलकाता है तो ये भी कोलकाता ही है।
अब बताइए आपके पास कितने होंगे टोटल जोन। सबसे पहले पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, यानी हो गए चार और एक पाँच। और ये सारे, ये मैंने जो लिखा है सब ले दे करके पाँच चार नौ और नौ चार तेरह, तेरह हो गए टोटल। मेरे पास अब कितना रह गए, चार। वो चार जो मैं बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड मैंने अभी जो भी बताया जोन, ये चार जोन रह जाते हैं तेरह के बाद। ये चार जोन आप देख रहे हैं कि पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे, पूर्वी तटवर्ती रेलवे, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे और मेट्रो रेल। ये चार मैंने वो उस चार्ट मैंने नहीं रखा है, इसको अलग कर दिया है। तो ये चार सिर्फ रह गए हैं, आप, आपको सिर्फ चार देख लेने हैं। तो मैं इसको भी कर देता हूँ। पूर्वोत्तर रेलवे, पूर्वोत्तर रेलवे सीमा, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे, सिर्फ पूर्वोत्तर रहता है तो आपका क्या होता है, वो गोरखपुर हो जाता है, क्योंकि पूरब उत्तर के बीच में आपका गोरखपुर था, याद है। अच्छा, उसको मैं फिर से एक बार रिवीजन करूँगा ऊपर में। पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे जो होगा मालेगांव होगा। पूर्वी तटवर्ती रेलवे, पूर्वी तटवर्ती रेलवे भुवनेश्वर। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, देखिए दक्षिण पूर्व सिर्फ रेलवे रहता तो वो कोलकाता रह, कोलकाता रहता, लेकिन दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे है तो ये बिलासपुर हो गया। थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, इसको क्लियर करूँगा अभी मैं। और मेट्रो रेल जो होगा कोलकाता होगा। चलिए अब देखा जाए कि करके। सबसे पहले पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे, ये जो है कौन सा, ये है मालेगांव, ठीक है। देखिए ये सीमा गांव, कुछ अपने मन से ट्रिक जो भी अब मन में लग रहा है बस इसको ध्यान देख लीजिएगा। ऐसे भी आ सकते गांव, गांव का जो सीमा रेखा है वहाँ से एक रेलवे जाती है, पूर्वोत्तर रेलवे, वो मालेगांव, सीमा गांव। ऐसे गांव जब भी आएगा तो जरूर गांव वाला जो था वो सीमा वाला था, सीमांतर, सीमांतर रेलवे। पूर्वी तटवर्ती रेलवे, पूर्वी तटवर्ती रेलवे जो है भुवनेश्वर है, पूर्वी तटवर्ती रेलवे भुवनेश्वर। देखिए तटवर्ती अगर यहाँ से हटा दूँ तो अगर यहाँ पे पा जोड़ दूँ तो पार, पार्वती हो जाएगा, पार्वती, पार्वती शंकर भगवान की पत्नी पार्वती, पार्वती जो शंकर भगवान कहते हैं ईश्वर है, तो तटवर्ती ईश्वर, भुवनेश्वर ईश्वर। तो पूर्वी तटवर्ती रेलवे कुछ हल्का फुल्का मन में रखेगा कि जरूर यहाँ पे कोई देवता का था, तटवर्ती कुछ था भगवान का नाम, तो भगवान से क्या ईश्वर, ईश्वर से कौन भुवनेश्वर, तो पूर्वी तटवर्ती रेलवे भुवनेश्वर। देखिए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे आपको मैंने बताया था दक्षिण पूर्व रेलवे रहता है कोलकाता, लेकिन दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे रहे तो ये बिलासपुर हो जाता है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे इसको कैसे करेंगे, देखिए दक्षिण पूर्व है, सॉरी दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, ये हो जाएगा बिलासपुर, बिलासपुर, ठीक है। ऐसे ऐसे याद रख सकते हैं कि लाश को जो है हमेशा हिंदू धर्म में जो होता है लाश को दक्षिण पूर्व की दिशा में उसको रखकर जलाया जाता है। तो दक्षिण पूर्व लाश करके है यानी बिलासपुर, याद रखिएगा इसको, दक्षिण पूर्व रेलवे बिलासपुर। फिर है मेट्रो रेल, मेट्रो रेल जो है वो कोलकाता है, मेट्रो रेल कोलकाता। इन कोलकाता से टोटल तीन हो गए, एक पूर्व, यहाँ देखिए मैं ऊपर से आता हूँ, एक उत्तर पूर्व रेलवे और पूर्व पश्चिम, पूर्व दक्षिण रेलवे भी कोलकाता है, और यहाँ पे आपका मेट्रो रेल भी कोलकाता है। चलिए अब बारी है अब रिवीजन की, चलिए तैयार हैं आप? देखा जाए सबसे पहले चारों जोन, सॉरी पांच जोन मैंने बताया था, इसको ढक लेता हूँ, देखता हूँ आपको कितना, अभी बिल्कुल इस पर ध्यान नहीं देंगे, मन पे ध्यान देंगे क्या क्या था। सबसे पहले मध्य रेलवे जो था वो आपका मुंबई था, क्योंकि मैंने बताया था मध्य और पश्चिम दोनों जो है मुंबई है, तो मध्य मुंबई और आपका पश्चिम वो भी मुंबई, लेकिन अंतर क्या था, मध्य वाला जो था मुंबई सेंट्रल था और पश्चिम, पश्चिम जो था वो मुंबई चर्चगेट था। अब इसके आगे था, मैंने बताया था बाकी जो तीन जो डायरेक्शन बचे थे, यानी कि पूर्व, उत्तर और दक्षिण। उत्तर को नॉर्थ लिखते हैं, नॉर्थ से एन फोर न्यू दिल्ली होता है, तो नॉर्थ न्यू दिल्ली हो गया। पूरब को मैंने बताया था पूरब जो कोलकाता है तो कोलकाता लिख दिया। फिर दक्षिण मैंने बताया था दक्षिण जो है चेन्नई है, तो दक्षिण चेन्नई हो गया। तो इस तरह से आपका चारों डायरेक्शन हो गया और बीच में मध्य हो गया। इसके बाद मैंने बताया था कि मध्य और चारों डायरेक्शन जोड़ करके, जैसे मध्य और पूर्व जोड़ता है तो पूर्व मध्य रेलवे हो जाएगा, और पूर्व मध्य रेलवे जो है बिहार आता है, यानी क्या हो जाता है वो हाजीपुर हो जाएगा। तो बिहार में वो क्या हो जाएगा हाजीपुर, पूर्व मध्य रेलवे, ठीक है। उसके बाद क्या है मध्य उत्तर रेलवे, उत्तर मध्य रेलवे, उत्तर मध्य रेलवे आपका जो हो जाएगा वो न्यू, न्यू दिल्ली के बाद नीचे में इलाहाबाद लिखा था, नहीं इलाहाबाद होगा। फिर है पश्चिम वाला, यानी कि पश्चिम मध्य रेलवे। पश्चिम मध्य रेलवे जो था आपका क्या था, पश्चिम मध्य रेलवे आपका जो था, क्योंकि मैंने बताया था कि मध्य में मुंबई और पश्चिम मुंबई, इसलिए मुंबई मुंबई बल पड़ रहा है, इसलिए जबलपुर हो जाएगा। तो पश्चिम मध्य रेलवे वो हो जाएगा जबलपुर। फिर आते हैं नीचे में, यानी कि साउथ वाला, मध्य और साउथ रेलवे, मतलब कि दक्षिण मध्य रेलवे। दक्षिण मध्य रेलवे आपका हो जाएगा सिकंदराबाद। इसका ट्रिक मैंने बताया था कि चूँकि साउथ को एस लिखते हैं और साउथ चेन्नई मैंने याद कर लिया है, तो क्यों ना एस फोर सिकंदराबाद हो सकता है, ऊपर में सिकंदराबाद मैंने लिखा।
ये चारों हो जाने के बाद यानी पाँच चार नौ हो गया। नौ के बाद मैंने बताया था कि दो डायरेक्शन के बीच का, यानी दो डायरेक्शन क्या है, जैसे कि मान लीजिए उत्तर और पूर्व, इसको जोड़ दे तो पूर्व उत्तर हो जाएगा। अब पूर्व उत्तर जो होगा वो हो जाएगा क्या, गोरखपुर, क्योंकि बिहार तरफ ही नेपाल है और नेपाल में जो सैनिक को बोला जाता है गोरखा बोला जाता है, इसलिए आप याद करेंगे ठीक हाजीपुर के ऊपर, यानी कि पूर्व और उत्तर के बीच का रेलवे पूर्वोत्तर रेलवे, और वो हो जाएगा हाजीपुर। फिर चलते हैं दूसरा डायरेक्शन यानी कि दक्षिण और पश्चिम के बीच का। दक्षिण और पश्चिम मैंने बताया था कि जैसे कि मध्य और पश्चिम में जबलपुर था, तो जबलपुर से रिलेटेड जयपुर है, ऊपर में जयपुर हो जाएगा, यानी कि दक्षिण और पश्चिम मध्य रेलवे, पश्चिम और दक्षिण रेलवे जो हो जाएगा वो जयपुर हो जाएगा। फिर आपका है पश्चिम और दक्षिण रेलवे, पश्चिम दक्षिण रेलवे जो होगा वो भी आपका बल से बल्ली हो जाएगा, हुबली, हुबली। और इस तरह से ये भी चारों खत्म हो गए। एक साथ बचा हुआ अभी दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, दक्षिण पूर्व रेलवे, दक्षिण पूर्व मध्य नहीं, दक्षिण पूर्व रेलवे, क्योंकि अभी तक मैंने जितना भी कहा सिर्फ मध्य बिना लगाए सब बोला है मैंने, इसलिए दक्षिण पूर्व रेलवे ही बोलिएगा, दक्षिण पूर्व रेलवे कोलकाता होगा। अब स्पेशल केस मैंने जो चारों लिखा था वो दिखा देता हूँ। स्पेशल केस चार में क्या है, पूर्वोत्तर रेलवे, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे, सीमांत रेलवे, सिर्फ पूर्वोत्तर रेलवे क्या होता है गोरखपुर, लेकिन पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे यानी सीमा, सीमा याद कीजिए क्या था, सीमा से गांव याद किए थे मालेगांव हो जाएगा। फिर पूर्वी तटवर्ती रेलवे, पूर्वी तटवर्ती, तटवर्ती में कहीं ना कहीं पार्वती आ रहा है, पा, पार्वती शंकर भगवान पत्नी शंकर भगवान ईश्वर हैं, ईश्वर से भुवनेश्वर याद आ जाएगा, इसलिए पूर्वी तटवर्ती रेलवे भुवनेश्वर। फिर दक्षिण पूर्व रेलवे, दक्षिण पूर्व से याद रहेगा कि दक्षिण पूर्व में लाश रखा जाता है हमेशा, हिंदू धर्म में जलाया जाता है, तो इसलिए लाशपुर यानी बिलासपुर दक्षिण पूर्व रेलवे हो जाएगा। फिर मेट्रो रेल, मेट्रो रेल जो होगा वो कोलकाता हो जाएगा। इस तरह से आपका सत्रह जून फिनिश होता है। ऐसे रेलवे से और भी कई महत्वपूर्ण जीके हैं, उसको मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे होंगे तो प्लीज़ लाइक करेंगे, क्योंकि लाइक मिलेगा तो मुझे लगेगा कि आपको जीके अच्छा लगा, इसलिए मैं और भी इससे रिलेटेड जीके बनाऊंगा, शॉर्ट ट्रिक जिसे कहेंगे। इसमें शॉर्ट ट्रिक क्या है, शॉर्ट ट्रिक वो होते हैं मतलब झुंड में याद करना। मैं एक एक करके शॉर्ट ट्रिक बना रहा हूँ, आप प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Thank you for watching my video.